Hey guys, welcome back to my YouTube channel Baby Health Guide दोस्तों, नवजा शीशु का पहला और एक मात्र अहार है मा का दूद बच्चों के लिए मा के दूद से बैतर और कुछ भी नहीं होता है क्योंकि नवजात को किवल मा के दूद की पहचान होती है और वै उनके लिए अमरित का काम करता है क्योंकि मा के दूद में कहीं तरह के पोशन तत्व होते हैं जो बच्चों को रोगों से लड़ने में मदद करते हैं आम तोर पर बच्चे दो से तीन साल तक मा का दूद पीते हैं लेकिन कहीं बार ऐसा भी होता है कि बच्चे अचानक से मा का दूत बीना बंद कर देते हैं क्या आप जानते हैं कि इसके पीचे क्या करण है कहीं ये आपके बच्चे के स्वास्त के लिए नुकसान दायक तो नहीं है कहीं बच्चा किसी रोग का शिकार तो नहीं हो गया है अगर आपके जहन में इसी तरह के सवाल उठ रहे हैं तो आपको खुद इनका जवाब जानने की कोशिश करनी पड़ेगी क्योंकि नवजा शिशु अपनी किसी भी फिलिंग को बोल कर नहीं बता बाता है वह अपनी बात को समझाने के लिए रोकर दिखाता है लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने जा रहे हैं जिनसे आप इन कारणों की पहचान कर सकते हैं और इस वीडियो में आगे पढ़ने से पहले मेरी आप से एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सजाकर सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही बने इस बाला आइकन को भी प्रेस कर लीजे ताकि जैसी हम कोई न्या वीडियो अप्लोड करें उस वीडियो की नॉटिविकेश मा के स्तनों में दूद की कमी हो सकती है यानि कि जब मा के स्तनों में दूद कम हो जाता है तो उस स्थिती में बच्चे को जादा एनरजी लगानी पड़ती है जिसके चलते वैद दूद पीना अचानक से छोड़ देता है और फिर भूग की वज़े से रोने लगता है ऐसी स सास लेने में दिक्कत होती है नाक के द्वारा सास को छोड़ने और लेने में जब बच्चे को दिक्कत होने लगती है तो वे अचानक से दूद पीना छोड़ देता है ऐसी स्थिती में आप डॉक्टर से स्लाल ले सकते हैं नमबर तीन बुखार आना दोस्तों जब बच्चे को बुखार आता है तो उनकी इम्म्यूनिटी कमजोर हो जाती है और वे दूद पीने के लिए जोर नहीं लगा पाते हैं अगर बुखार और दूद ना पीने जैसे लक्षन शिशू में दिखाई देने लगते हैं तो बिना देवी की डॉक्टर के पास जरूर जाए नमबर चार पेट में दर्द दोस्तों नवज़ात या एक से दो साल के शीशू को भी पेट में दर्द होता है क्योंकि शीशू केवल दूद पीते हैं इसलिए वे अक्सर कब्ज पेट में दर्द और गैस की समस्या उन्हें हो जात की कोशिश करें नमबर पांच दाथ निकलना दोस्तों दाथ निकलना भी नवज़ा शीशू का एक अचानक दूद छोड़ने का कारण हो सकता है जब शीशू के नए नए दाथ आने लगते हैं तो दूद पीते वक्त उन्हें चुबंसी होने लगते हैं इसलिए वे कई बा को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए टेक क्यार एंड बाए बाए